एक सिस्की समी है इससे तो मेरी प्यास आज नहीं बूच पाएगी हेई गाइज वेलकम डू आर यूटूब चानल टू सिस्टर्स चालेंज मैं हूपा ये तो आज के वीडियो मैंने काफी सारी यमी यमी एंड मेरी फेवरेट डीश लेके रखी है ये रहा मेरा regular मैगी जो कि मेरी सिस्टर्स ने बनाया है सिस्टर्स सपेशल मैगी ये रहा नहीं वेज कॉन चीजी पीजा जिसमें ये आज वेजिश डाली है ये रही मेरी दही पूरी यार बहुत ही यमी है बहुत ही पसंद है यह बहुत जादा special है मेरे लिए हरा भरा कबाब चीज़ बर्गर यह रही बिग प्रंच चीज़ बर्गर वाव यार काफ़ी चीजी होने वाला आज का चालेंज यह रहा मेरा स्टीम मोमोस साथ में मुझे मिली है मेयोनीज सेजवान रस मलाई यह रहा मेरा मैंगो जूस जा मैंने खुदी बनाया है घर पर तो मैंसे कैसी भूल सकती थी तो आज बहुत कुछ खाने को मिलने वाला है मुझे आप देख सकते है पूरी टेबल भरी हुई है तो चली अपना वीडो स्टार्ट करते हैं तो गाइसस्ट आप बिजिया सबीट सब रर्क शेड़े लेगए सृपर अपकी आप अप सब्सक्राट करते हैं अपनाने के बाद मैंने एक्स्र चीज भी मांग लीग है अंगल ने कैसी बनाई गहाँ एक शिशी समी है अंगल शिशी घुक शिशीस स्दीच. उपिसी मैंचल, का बनाई अगरण धिनिय। कि आ रूपको अगरण दिए होगाँ कि अबड़, कि कि अबड़ दोस्ते है स्वाई अधिनिय। तर में ऐसा सिरक में नयए झाखानी तियूए्याज और में ढमें कि घयूँन सेघके हुए़फेaja जाटे। , ऩİ् croisता को अजगी है जाल है ybor जाहसा क fulfill आप सकती हैं यह वाली मैगी है जो दो मिनट में रेडी हो जाती है तो बहुत ही एक नॉर्मल है और बहुत मज़ा रहा है कामेने झाया रिटयरी कामेन, बहुत हम यह दो हम देख सबके दोनों टिक्के में काफे डिफ्रेंस है यह ना पकोड़े जैसा लग रहा है धोड़ा और यह दो हमारी आलो टिक्की टाइप में बहुत ही अचा है एक बहुत ही अचा है एक अचाई है यह दिफ्रेंस का है इसे तो मेरी प्यास आज नहीं बूच पाएगी कल दक भी नहीं खतम होगा क्यां जाओ आज बूच आज आज नहीं इसमें हरे बरे कबाब में बहुत सारी ग्रीन पुदिनी की चटनी डली होगी है इसकी जो टिक्की है इसमें शायब बीन्स और मटर और काफी चीज इसमें डाली गई है सब्सक्राइब गई होगा कर दो काफ रेक्षच अब डएफिन पाप्राइब पाप्ट में अन्याव कि अधी अधी नहीं है है… तो गाइस मोज बहुत ही टेस्टी है तो गाइस चलिए थोड़ा प्यारे प्यारे कॉमेंट्स रेट किये जाए गुर्वीन महरा आप तीनों रियल सिस्टर्स हो सस्तज बताना तो गाइस हमने कही बार पहली बताया कि हम तीनों सिब्लिंग्स है बट हां मैं किसकी तरह जादा सिमलर दिखती हूं यह जरूर आप कॉमेंट कीजिए कभी भी आइसक्रीम और कोल्डिंग साथ में नहीं पिया पिना चाहिए दी हमें पता नहीं था वैसे मैं आइसक्रीम और कोल्डिंग साथ में प्रिफर करती हूं बट मुझे हाइडिया नहीं था नेक्स्ताइम से पक्का अबॉइड करूंगी नेहा चोहान मेरी हसी नहीं रूकी जब पाल नहीं बोला मुझे चक्कर आ रहा है और कैमरा गल सो रही है पीछे बट बहुत ही फणी था वीडियो ओमाइग गॉड आप इतने ध्यान से देखते हो यह वह मुमेंट था जब मैं दो दो बलूंस फुल आने पड़े थे और मेरी पूरी हवा निकल गई थी तो मुझे चक्कर आ रहा था तो आपने इतना जादा डीपली लाइक नोटिस करते हो थैंक्यू सो मज़ गाइज प्रिया मिष्टा इट वस अ फैबलस चालेंज दवे वेन प्रीट सेज अंग्रेज की अम्मा तो गाइज इस वीडियो में न मुझे आपनिश्मेंट में दिया था लिखने को जैश्री राम एंग्लिश में लिख रही थी तो वह मुमिन था जब प्रीट में बोला जैश्री राम एंग्रेज की अम्मा तो आप इतने अच्छे से नोटिस करते हो तो चलिए कंटीनियो करते हैं तो गाई जेरें वेरे रसमला आई सबसे ज़्यादा टेस्टी रसमला आई है तो जह प्रोड़ी रसमला आई मिलों है लो ढईंग्रेजादा दॉपार जगजा तो बोलाओ जब भावारा तो प्रोड़ी नह दो एंग्रेशश हुआ हैं अगख जिया हैं लुष्ट कोई घ्राइब हैं लुष कैसी नहीं हुआ हैं हुआ हैं झाल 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 तो गाइस, मैं अल्मोस फूल हो गई हूँ, यह लास्ट मोमोस गे गया मैं अखका तो गाही लास्ट हो गजाना नहीं खा सकती है तो गाइस मैं बहुत जादा फूल हो चुकिए, मैं से तो अर नहीं खा सकती है तो मैं बदाना चाहूंगे अगर आप कुछ मीठा खाना पसंद करते हैं तो रसमलाई जरू ट्राइ करें अगर आप थोड़ा कम स्पाइसी खाना चाहेंगे तो बिग क्रंश ट्राइगरें वेश मोमोस तो हर को ही पसंद करता है बट यह बहुत ही सिंपल और साधे थी आज के पूरे डिशेस में तो इसलिए मुझे बहुत ही पसंद आया है मैंने पूरा खाकर खतम कर दिया तो आपको मेरा मुझे बहुत ही पसंद आया होगा और सारे वीडियो की तरह इस पर अपना प्यार और लव जरूर दिखाएं कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं नया वीडियो किस कॉंटेंट पर लाओं क्या इंप्रूफ कर सकती हूं इन सारे डिशेस में आपका सबसे ज़्यादा फेवरिट क्या था तो गाइस वीडियो को ज़रूर लाइक करें जादा से जादा शेयर करें मेरे चैनल पर न्यू है तो इससे सब्सक्राइब कर दे एंद बैल आइकन को ज़रूर हिट करें तो आपको मिल दे रहूंगे ऐसी मज़ेदार नैने वीडियो और नैने कॉंटेंट के साथ तब तक के लिए थैंक यू धन्यवाद और बाई बाई